नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. हम बात कर रहे हैं गोचर की, transit की। सूर्य 15 मई 2019 से 15 जून 2019 तक वृष राशि में रहेंगे। वृष राशि सूर्य के लिए शत्रु राशि है। हर राशि के लिए यह वृष राशि का सूर्य क्या गेन देगा या क्या लॉस देगा, क्या अच्छा करेगा, क्या बुरा करेगा, क्या लाभ देगा या क्या हानि करेगा, यह सब कुछ देखने का उद्देश्य हमारे इस प्रोग्राम में है। सूर्य को ग्रहों का राजा कहा जाता है। सूर्य गवर्नमेंट सेक्टर का मालिक है। सूर्य आत्मविश्वास का, पराक्रम का स्वामी है। सूर्य का अनुकूल होने का अर्थ ही है गवर्नमेंट से लाभ, आत्मविश्वास में वृद्धि, आपके पराक्रम में वृद्धि, धन संपत्ति में वृद्धि, यह सब कुछ सूर्य के अनुकूलता का कारण होता है। और यही यदि सूर्य नेगेटिव है तो इन सब सुख सुविधाओं में कमी हो जाएगी। तो इस एक माह में 15 मई से 15 जून के बीच में इस सूर्य के राशि परिवर्तन से आपको क्या मिलेगा, यही देखना है। तो सबसे पहले मेष द एरिस, तो मेष राशि के सेकंड हाउस में, अर्थात ये जो मैं प्रोग्राम देख रहा हूँ, प्रोग्राम दे रहा हूँ, यह मून साइन पर आधारित है, चंद्रमा पर आधारित है। आपकी जन्म कुंडली जब भी आप उठाएंगे, एक लग्न कुंडली है और एक राशि कुंडली है, तो आपको यह कार्यक्रम राशि कुंडली पर आधारित है, उसी ढंग से देखना है। तो मेष राशि के लोगों को राशि से सेकंड सूर्य होने पर आंख में प्रॉब्लम हो सकती है, व्यर्थ की बातों पर गुस्सा आ सकता है और आपकी वाणी रूखी हो सकती है, आप बदजुबानी कर सकते हैं, आप व्यर्थ में लड़ाई झगड़ा मोल ले सकते हैं। राशि से एट्थ बृहस्पति ऑलरेडी आपको 11 अक्टूबर 2018 से चल रहा है, जो कि हेल्थ, फाइनेंस और फैमिली वाइज वीकनेस देता है, प्रॉब्लम देता है। और सूर्य भी एट्थ हाउस को देख रहा है, बृहस्पति को देख रहा है, अतः समझदारी में कमी करेगा, कॉमन सेंस को चोट पहुंचाएगा, प्रॉब्लम देगा। सूर्य एट्थ हाउस को देखने के कारण ठीक इंटेस्टाइन की प्रॉब्लम दे सकता है, अब पेट से संबंधित प्रॉब्लम दे सकता है, यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा। संतान से कोई न कोई ऐसी स्थिति, ऐसी सूचनाएं मिल सकती है, ऐसी इंफॉर्मेशन मिल सकती है जिससे आपका मन व्यथित हो, चाहे संतान के रिजल्ट को लेकर के हो सकता है, संतान की कोई न कोई कार्यक्रमों को लेकर हो सकता है, या उनके कोई लड़ाई झगड़ों को लेकर के भी आप परेशान हो सकते हैं। सब मिलाकर के यह महीना आपको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सोच समझ करके रखना है और साथ ही साथ संतान पर बहुत ज़्यादा केयरफुल, संतान पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अब बात करते हैं अगली राशि वृष राशि। वृष राशि में लग्न भाव में अर्थात राशि में ही सूर्य है, तो चंद्रमा और सूर्य दोनों का मेल मिलाप कब होता है? जब अमावस्या होती है। तो आपकी राशि में सूर्य आने का मतलब ही यही है कि आंखों से संबंधित प्रॉब्लम आपको हो सकती है, सुख सुविधाओं में आपके कमी आ सकती है, भूमि भवन वाहन को लेकर के कोई न कोई समस्या उत्पन्न हो सकती है और अपने जीवन साथी से या व्यापार में साझेदारों से आपको समस्याएं खड़ी हो सकती है। इस और आपको ध्यान देने की जरूरत है। राशि से एट्थ शनि चल रहा है, इसलिए मैं आपको ये कहूँगा कि शनि का ढैया चल रहा है, इसलिए बहुत ज़्यादा सेफ, बहुत ज़्यादा सिक्योर अपने आप को रखना चाहिए, क्योंकि शनि मेंटली हैरेस करने का काम करता है, ऑब्स्टिकल्स देने का काम करता है, हर चीज़ को लिंगर ऑन कर देता है। इसलिए आपको सेफ गेम खेलने की ज़रूरत है। फाइनेंशियली यह महीना आपको क्रंच में देगा, अर्थात कोई न कोई समस्याएं आपको फाइनेंशियली आती रहेंगी और जो भी बिजनेस डील करनी है उसके लिए थोड़ा सा सोच विचार कर लें, उस पर वर्कआउट कर लें, उसके बाद में आगे बढ़ना ज़्यादा बेटर है। यह महीना आपको मेंटली हैरेस करेगा, परेशान करेगा, आपको ब्लड प्रेशर दे सकता है, आंखों में प्रॉब्लम दे सकता है। इसलिए इन रोगों से संबंधित आपको बहुत केयरफुल रहना है। और गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई डील अगर आप करने जा रहे हैं, कोई भी बात करने जा रहे हैं, कोई भी ऐसी कोई भी मीटिंग करने जा रहे हैं, तो बहुत सोच समझ के अपना अच्छा चनमा देख करके फिर जाइएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब बात करते हैं मिथुन, मतलब द जेमिनी। तो मिथुन राशि के जातकों को राशि से ट्वेल्थ सूर्य स्टार्ट हुआ है। एंड इस सूर्य की दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर है। ट्वेल्थ हाउस का अर्थ है आप अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, रोग, एक्सीडेंट, ये सब कुछ जो आपकी लाइफ में नेगेटिव होता है उन सबको ट्वेल्थ हाउस से देखा जाता है। तो राशि से ट्वेल्थ सूर्य जाकर के अपमान, अपयश की बात कर सकता है, कोई कोई एक्सीडेंट से प्रॉब्लम क्रिएट करवा सकता है, या कोई गवर्नमेंट से लॉसेज हो सकते हैं, बिना फालतू का कोई नोटिस आकर के आपको पैसा भरना पड़ सकता है। और सूर्य के सिक्स्थ हाउस पर दृष्टि है जहाँ की मंगल है और सूर्य आपके गुण पराक्रम का अधिपति है। तो जो भी आपके पराक्रम वाले, जो भी आपके दोस्त हैं, जो भी आपकी गुडविल है, वहाँ पर भी चोट पहुँचने की संभावना है। अर्थात व्यर्थ के दोषारोपण से आपका जो सर्कल है उसमें आपको नेगेटिविटी आ सकती है, उसमें आपको प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आपको सेफ साइड में जाना चाहिए, सेफ साइड में गेम खेलना चाहिए। और यदि कोई ऐसी स्थिति आ रही है तो मेंटली प्रिपेयर होकर के अपने सर्कल को मेंटेन करें। कर्क द कैंसर राशि से इलेवेंथ सूर्य यह सबसे ज़्यादा बेनिफिट देने वाला महीना होगा, क्योंकि राशि से सिक्स शनि वो आपके लिए बेटर है, राशि से फिफ्थ बृहस्पति वो आपके लिए बहुत बेटर है, राशि से इलेवेंथ सूर्य ये आपके लिए बहुत बेटर है। धन और संपत्ति का स्वामी सूर्य राशि से इलेवेंथ है। और यूँ भी कहा जाता है कि जो ग्रह पापी होते हैं, जो ग्रह गर्म ग्रह होते हैं, वह थर्ड, सिक्स और इलेवेंथ में आकर के सबसे ज़्यादा बलवान होते हैं, सबसे ज़्यादा फायदा पहुंचाते हैं। तो ये समय, ये माह आपके लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बेनिफिट उठाने का है। यदि कोई काम आपने रोक रखे हैं, यदि कोई पैसा वसूल करने की बारी है, तो आपको इस माह का उपयोग करना चाहिए। इस माह का मतलब 15 मई से 15 जून तक के लिए है। धन और संपत्ति की बात, ठीक, उसमें आपके लिए बेटरमेंट है, ठीक है। साथ ही साथ एजुकेशन से रिलेटेड जो जो खुद एजुकेशन में हैं, विद्यार्थी हैं, जिनकी आयु कम है, तो उनको बहुत अच्छे रिजल्ट आपको मिल सकते हैं। कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं उसमें सक्सेस मिल सकती है। कोई अगर बिजनेस पर्सन है और वो अच्छी डील के लिए जा रहे हैं तो गेन हो सकता है। सब मिला करके ये महीना, ये 30 दिन आपको गेन देने वाले हैं, अनएक्सपेक्टेड गेन देने वाले हैं। और जो गोचर की स्थिति है, मेजर प्लैनेट्स हैं, वो आपको ऑलरेडी सपोर्ट कर रहे हैं।
तो इस माह यात्राएं हो सकती है, वो यात्राएं अच्छी होगी, बिजनेस को लेकर यात्राएं होने वाली है, वो और ज़्यादा बेटर होगी। तो कर्क राशि के व्यक्तियों को यह माह, यह सूर्य का गोचर बहुत अच्छा प्रतिफल देगा, बहुत ज़्यादा गेन देगा, वह सबसे बड़ा प्रतिफल है। आज बात करें सिंह राशि से, तो सिंह राशि के व्यक्तियों को राशि से टेंथ हाउस में सूर्य का प्रवेश करना, सूर्य का गोचर में आना सबसे ज़्यादा गेन देगा बिजनेस में, नेम फेम में, पराक्रम में। राशि से टेंथ हाउस में सूर्य, और यूं भी आपकी राशि सिंह राशि है, इसलिए राशि का अधिपति सूर्य ही टेंथ हाउस में जाकर के सबसे ज़्यादा बलवान माना जाएगा, आपको कुलदीपक योग देने वाला माना जाएगा। सूर्य सबसे ज़्यादा बलशाली होकर के एक केंद्र और त्रिकोण का अधिपति दूसरे केंद्र में जाता है, उस चीज़ को राजयोग बोलते हैं। तो यहाँ पर सूर्य आपको राजयोग का लाभ देगा, आपको मित्रों का सुख मिलेगा, सर्कल में आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, आपकी हेल्थ अच्छी होगी और गवर्नमेंट सेक्टर में जो भी उच्च अधिकारी हैं उनसे अनुकूलता बढ़ेगी, उनसे आपका रेपो अच्छा बैठेगा। सज्जनों द्वारा आपको अच्छा लाभ मिलेगा। जो भी काम आप करेंगे, चाहे वो बिजनेस डील है या यात्राएं हैं या अपने बच्चों के लिए कोई भी कार्यक्रम है, उसमें मैं बोल सकता हूं कि आपको पॉजिटिविटी मिलेगी, आपको सक्सेस मिलेगी, प्रमोशन का लाभ आपको मिल सकता है। आपके नेम फेम में, आपके पराक्रम में, आपकी स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी। अतः सब मिला करके यह माह आपके लिए काफ़ी बेटरमेंट लेकर के आया है। आपको इस समय का फ़ायदा उठाना चाहिए, लाभ उठाना चाहिए। आइए बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि को राशि से नाइन्थ हाउस में सूर्य आया है। हम ये प्रोग्राम जो कर रहे हैं वो मून साइन बेस्ड है, अर्थात चंद्र राशि से संबंधित ये समस्याएं, ये हमारा जो कार्यक्रम है वो चंद्र राशि से संबंधित है, अर्थात मून साइन से संबंधित हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। तो आपको जो ये प्रोग्राम देखने को मिल रहा है, जो ये राशिफल देखने को मिल रहा है, ये मून साइन बेस्ड है। तो जो कन्या राशि वाले जातक हैं उनको राशि से नाइन्थ हाउस में सूर्य का प्रवेश होने से, सूर्य का गोचर होने से कांति का क्षय होगा, झूठे दोषारोपण आपके पास लगेंगे, आपने जो अच्छे काम किए हैं उनका क्षय होकर के उल्टी नेगेटिविटी मिल सकती है, डीफेम हो सकते हैं, इनकम में कमी हो सकती है, रोग और अशांति बढ़ सकती है। अर्थात जो टाइम पीरियड चल रहा है उसमें जो रोग आपके पहले वाले रोग हैं वो भी उभर करके वापस आएंगे और मन में अशांति रहेगी, मन में खिन्नता रहेगी, एक प्रकार से दुख व्याप्त हो जाएगा कि मैं इतना अच्छा कर रहा हूँ, इतना एफर्ट कर रहा हूँ, उसके बावजूद भी रिजल्ट मुझे पॉजिटिव क्यों नहीं मिल रहे हैं। जो भी आपके बड़े हैं, जो भी आपके बड़े भाई लोग हैं, बड़ी बहनें हैं, उनसे वैर विरोध आपका बढ़ सकता है। जो भी आपका काम धंधा है उसमें अनसक्सेस होने से, उसमें असफलता मिलने से मन अशांत हो सकता है, दुखी हो सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको ये कहूँगा कि ये समय सिर्फ लिमिटेड है, टेम्परेरी है, कोई भी प्रॉब्लम परमानेंट नहीं है। इसलिए अगर प्रॉब्लम टेम्परेरी है तो इलाज भी टेम्परेरी ही ढूंढना है। कभी भी टेम्परेरी प्रॉब्लम के लिए परमानेंट इलाज नहीं होते हैं, ये ध्यान रखने की ज़रूरत है। और यह हमारा कार्यक्रम जो है ज्योतिष पर आधारित है, अर्थात गोचर पर आधारित है। अभी समय खराब है लेकिन अगला समय आपके लिए बहुत अच्छा भी हो सकता है, इसलिए इस समय को बहुत ध्यान से आप आगे टालिए।
आइए बात करते हैं तुला राशि की। राशि से एट्थ हाउस में सूर्य आपके बुरे कर्मों का फल आपको देता है, अर्थात जो भी आपने बैक में नेगेटिव काम किए हैं, कुछ खराब किया है, चाहे ज्ञात और अज्ञात दोनों ढंग से, कुछ लोग अनजाने में गलतियां कर बैठते हैं और कुछ जानबूझ करके गलतियां करते हैं, दोनों ही मामले में गलती गलती ही कहलाती है, उसका रिजल्ट आपको भोगना पड़ सकता है। हेल्थ में प्रॉब्लम हो सकती है और इसी समय गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड कोई न कोई फाइन, कोई न कोई मुकदमा या गिरफ्तारी होना संभव है, इसलिए मेंटली प्रिपेयर रहिए। यदि कुछ ऐसा है तो अपने बचाव के साधन पहले से ढूंढ करके रखिए। जो आपके जीवन साथी हैं उनको कष्ट हो सकता है और यदि आप विवाहित नहीं हैं तब जो विवाह से संबंधित प्रपोजल आ रहे हैं उसमें भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ सकती है, बनती बात बिगड़ सकती है। जो व्यक्ति ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए इस महीने में, क्योंकि आपके मेंटली स्ट्रेस की वजह से वो ब्लड प्रेशर शूटअप कर सकता है, कोई बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। इस महीने में अपमान अपयश का विशेष भय रहेगा, अर्थात बहुत ज़्यादा अपमानित होने का या डिफेम होने का खतरा है, इसलिए ऐसा कुछ भी मत करिए जिससे आ बैल मुझे मार वाली कहावत चरितार्थ हो जाए। टेम्परेरी टाइम पीरियड है, टेम्परेरी वीकनेस है, उस चीज़ को आगे बढ़ा लेना, उस चीज़ को टाल देना कई बार ज़्यादा सही होता है, कई बार ज़्यादा उपयुक्त रहता है कि हम इस समय कोई भी प्रॉब्लम को फेस नहीं करें, उसको टाल देते हैं, बाद में मिल लेंगे। ऐसा कुछ आप करेंगे तो बहुत ज़्यादा सही है, बहुत ज़्यादा अच्छा आपके लिए हो सकता है। आइए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के जातकों को राशि से सेवंथ हाउस में सूर्य का गोचर हुआ है, सूर्य का प्रवेश हुआ है। इस कारण से सातवां भाव जीवन साथी का है, सातवां भाव साझेदारी का भी है, सातवां भाव बिजनेस का भी है। तो सूर्य शत्रु राशि में होने से और जो आपका सूर्य का अधिपति ग्रह है वो टेंथ हाउस है, कर्म का अधिपति शत्रु राशि में है, राशि से सेवंत है, ऐसी स्थिति में आपको अपने घर गृहस्थी में भी अपमान अपयश क्लेश का सामना करना पड़ेगा। ससुराल वालों से भी कोई न कोई बात पर वैमनस्यता हो सकती है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है और स्पेशली आपको जीवन साथी और बच्चों से रिलेटेड ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा, क्यों या तो जीवन साथी के साथ क्लेश होगा या उनकी बीमारी को लेकर के आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। धन और मानहानि के कारण व्यक्ति के मन में क्लेश रहता है, यात्राएं आपकी सक्सेस नहीं हो पाएगी, इसलिए यदि कोई यात्राएं, बिजनेस यात्राएं होने वाली है तो उसको टाल देना ज़्यादा सही रहेगा। आइए अब बात करते हैं धनु राशि की। राशि से सिक्स्थ हाउस में सूर्य सबसे ज़्यादा गेन देने वाला माना जाता है। थर्ड, सिक्स और इलेवन जैसा कि मैंने पहले भी बताया, बहुत ज़्यादा बेटरमेंट देता है, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट देता है, बहुत सक्सेस देता है। तो यह कार्य आपके लिए हर ओर से सक्सेस का है, चाहे वो बिजनेस की बात हो, चाहे वो इंटरव्यू हो, चाहे कोई एग्ज़ाम हो या गवर्नमेंट अधिकारियों से मिलने की बात हो, शादी के प्रपोजल को लेकर के मिलने की बात हो, हर काम में आपको सक्सेस मिलेगी। जो भी एनिमीज़ हैं उन पर आपको विजय होगी, आप उनको एनिमीज़ को कंट्रोल कर पाएंगे, यह मैं बोल सकता हूँ। आपके खुद के पर्सनल इन्फ्लुएंस में वृद्धि होगी, आपका नेम फेम बढ़ेगा, तो आपके पराक्रम में, आपके गुडविल में इंप्रूवमेंट आएगी। जो भी आपने पहले रोग शोक वाला समय देखा है वो एंड स्टेज पे है, अर्थात उससे निकल करके आप अच्छा समय देखने वाले हैं। हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, एफर्ट आप जो भी करेंगे उसमें सक्सेस आपको मिल जाएगी। इसलिए इस समय का सही सदुपयोग करते हुए आप आगे बढ़िए। अचीवमेंट, प्रोग्रेस आपकी किस्मत में है, वो आपको मिलने वाली है। उद्देश्य हमारा इस प्रोग्राम के लिए। तो बात करते हैं मकर राशि से। मकर राशि के जातकों को राशि से फिफ्थ हाउस में सूर्य का प्रवेश हुआ है। फिफ्थ हाउस अर्थात बुकिश नॉलेज, फिफ्थ हाउस का मतलब संतान, फिफ्थ हाउस का मतलब बुद्धि बल है, फिफ्थ हाउस का मतलब एप्लीकेशन है। तो सूर्य वहां जाकर के एट्थ हाउस का लॉर्ड है सूर्य, फिफ्थ हाउस में जाकर के दृष्टि उसकी इलेवंथ हाउस पे होगी, अर्थात इनकम में कमी करेगा। जो भी एफर्ट है, एफर्ट करेंगे उसमें बुद्धि बल भी कम लगेगा, अर्थात किसी के कहने पर या व्यर्थ ही बिना सोचे समझे कोई भी काम करके हम नुकसान उठाते हैं, वो वाली स्थिति यहाँ पर आ सकती है। संतान से कोई न कोई कष्ट हो सकता है, तो साथ ही साथ कोई संतान को रोग हो सकता है। जो भी ऑफिसर्स हैं उनसे वाद विवाद हो सकता है, उनकी अनुकूलता नहीं आकर के, पॉजिटिविटी नहीं आकर के आपको नुकसान दे सकते हैं। जो भी यात्राएं करें, जो भी ट्रैवलिंग करें, उसमें भी व्यक्ति को नुकसान हो सकता है। इसलिए जो भी ट्रैवलिंग और स्पेशली एब्रॉड की ट्रैवलिंग को टालना चाहिए। सब मिलाकर के ये जो स्थिति है वो सब देखने के बाद में व्यक्ति अपने आप को बेबस महसूस करने लगता है। उसको ऐसा लगता है कि व्यक्ति का अपना पराक्रम, अपना अपना कर्म या अपना जो भी एफर्ट है वो कोई मायने नहीं रखता है। दूसरे फैक्टर्स भी उसके लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं। तो ऐसी स्थिति में जो ये सिचुएशन है उससे यही लगता है कि ग्रह बहुत बलवान होते हैं और ग्रहों की भाषा समझने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। राशि से फोर्थ हाउस में सूर्य मानसिक और शारीरिक रूप से दुखी करता है, परेशान करता है, तो घर में भी स्थिति क्लेश की बन जाती है, घर में भी स्थिति वाद विवाद की बन जाती है। और जो संपत्ति है, जो कुछ भी भूमि भवन और वाहन से संबंधित है, उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है। चाहे आपने कोई ज़मीन खरीदी है, कोई फ्लैट खरीदा है, उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। वाहन का कोई एक्सीडेंट हो सकता है, वाहन से किसी को चोट लग सकती है। होगी ये बहुत कोई सीरियस नहीं मैटर होगा, लेकिन फिर भी मेंटली हैरेसमेंट करने के लिए एक छोटा सा डेंट भी काफ़ी होता है। तो ज़मीन जायदाद से संबंधित प्रॉब्लम्स आ सकती है। जो सुखी होने के या फैसिलिटीज़ के लिए आइटम्स मिलने चाहिए, जो सिचुएशन आनी चाहिए फैसिलिटी की, सुख सुविधाओं की, वो नहीं आती है और व्यक्ति को सेक्रीफाइस करके अपने आप को आगे बढ़ाना पड़ता है। जो भी ट्रैवलिंग है, ट्रैवलिंग में भी आदमी दुखी होता है। ट्रैवलिंग में भी जो फॉर एग्जांपल आपने बहुत अच्छा रिजर्वेशन करा, फर्स्ट एसी का रिजर्वेशन कराया, वो ट्रेन ही कैंसिल हो जाती है, तब ऐसी सिचुएशन में आपको जो कुछ भी फैसिलिटीज़ मिलेगी, जो कुछ भी मिलेगा, उससे चाहे बस से, चाहे टैक्सी से, चाहे और कोई ट्रेन से आना पड़ेगा, तो वो सुख सुविधाएं वाली स्थिति तो यहाँ नहीं रही।
जो विवाहित सुख है या जो भी मैरिड लाइफ है उसमें भी परेशानियों करने वाले फैक्टर्स आएंगे, वैवाहिक सुख में कमी आएगी और मानहानि की संभावनाएं रहती है, चाहे ससुराल वालों के द्वारा या जीवन साथी के द्वारा। तो सब मिला करके ये टाइम पीरियड आपको अपने घर में ही दुखी करने वाला है, परेशान करने वाला है। इसलिए जहाँ तक हो सके सिचुएशन को टालना सीखिए, सिचुएशन को मैनेज करना सीखिए, क्योंकि टाइम सबसे बड़ी चीज़ है, वक्त सबसे बड़ा बलवान है। वक्त अच्छा आने से आप सब चीज़ों को टैकल कर सकते हैं, जैसे कि मीन राशि वाले व्यक्तियों को है। तो मीन राशि के व्यक्तियों को राशि से थर्ड हाउस में सूर्य का प्रवेश हुआ है और ये सब और से सक्सेस देगा। सब और का मतलब ये है रोगों से मुक्ति हो सकती है। जो भी आपके ऑफिसर्स हैं, ऑफिसर से अब जाकर के आपकी पटरी बैठ जाएगी। आप जो बात बोलना चाहते हैं वो अच्छे ढंग से समझेंगे और हो सकता है आपकी मदद करें, सपोर्ट करें और या आपको एक तरीका बता दें जिससे आप उस प्रॉब्लम से निकल पाएँ। अपने संतान से, अपने मित्रों से, अपने सर्कल से आपको गेन मिलेगा, नेम फेम मिलेगा, आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, गुडविल बढ़ेगी और आपके पर्सनल स्ट्रेंथ में वृद्धि होगी, ये बोल सकते हैं। सब मिला करके ये बोल सकते हैं कि लक्ष्मी प्राप्ति होगी, मान प्रतिष्ठा वृद्धि होगी, आपका नेम फेम बढ़ेगा। इस अवधि में ज़्यादातर लोगों को जब प्रमोशन मिलता है या कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अवार्ड रिवार्ड मिलता है, जो फिल्म लाइन से रिलेटेड व्यक्ति हैं, मीन राशि के हैं, उनकी यदि कोई मूवी आने वाली है तो उनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस मिलने के योग हैं। नाम मैं लेना नहीं चाहता, लेकिन जो सिचुएशन 15 मई से 15 जून के बाद बीच में बहुत अच्छी मूवी आने वाली है, उससे रिलेटेड जो भी मीन राशि के व्यक्ति हैं उनको बहुत अच्छा गेन, बहुत अच्छा नेम फेम मिलने वाला है। इसलिए मैं एडवांस में आपको कॉन्ग्रेचुलेशन दे सकता हूं। अब बात करते हैं हम उपायों की। सूर्य की अनुकूलता से, सूर्य की पॉजिटिविटी से आपको घर में सुख सुख संपत्ति आती है, सुख समृद्धि आती है। सूर्य की अनुकूलता से लक्ष्मी प्रसन्न होती है, लक्ष्मी प्राप्ति होती है। सूर्य की प्रसन्नता से आपका जीवन यापन उच्च श्रेणी का होता है, अर्थात गवर्नमेंट सेक्टर से आपको लाभ होता है, आपको प्रमोशन मिलता है, आपको अच्छे पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। सूर्य बलवान, सूर्य ग्रहों का राजा है, इसलिए सूर्य को प्रसन्न करने से हमेशा घर में सुख शांति समृद्धि बढ़ती ही है। और जिन व्यक्तियों को मैंने सूर्य का प्रतिकूल प्रभाव बतलाया है, नेगेटिव प्रभाव बतलाया है, वो व्यक्ति रोजाना यह मान करके चलिए कि सूर्य को अर्घ देना एक प्रकार से नियम बना लीजिए। सूर्य को अर्घ देने के लिए एक तांबे का लोटा होना चाहिए, उसमें पानी भरना है, थोड़ा सा कुमकुम डालना है, थोड़ा सा गुड़ डालना है, लाल पुष्प हो तो वो डालने हैं, और सूर्य का मंत्र जाप करते हुए, ओम घृणी सूर्य का मंत्र जाप करते हुए या फिर गायत्री मंत्र बोलते हुए उसको आपने अर्घ्य देना है। और ये अर्घ्य 10 बजे से पहले पहले देना है। हर रविवार को गेहूं, गुड़ और तांबे का दान कर सकते हैं। सूर्य का एक मंत्र और है, ओम राम रीम रोम सह सूर्याय नमः, उसका पाठ कर सकते हैं। और नहीं तो छोटा सा मंत्र है ही है, ओम घृणी सूर्याय नमः, अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, वो कर सकते हैं।
आप हर रविवार को गेहूं गुड़ तांबे का दान कर सकते हैं। ये सब सूर्य के उपाय हैं। तो जिन लोगों को सूर्य नेगेटिव हालत में है, ये एक महीना प्रॉब्लम देगा, उन लोगों को सूर्य से संबंधित उपाय करने चाहिए। तो यह आपने देखा है सूर्य वृष राशि में होकर के क्या आपको देने वाला है। अब यदि आप अपनी कुंडली में योगों को जानना चाहते हैं, आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना चाहते हैं, तो मैं इस 15 मई से लगा करके 30 जून तक बहुत से शहरों में आने वाला हूं। आप अपना समय निकाल करके अपनी समस्याओं के लिए मुझसे मिल सकते हैं। तो 17 से 20 मई तक मैं मुंबई में रहूँगा, 26 से 27 मई तक मैं मुंबई में रहूँगा और जून में 6 से 8 जून, 21 से 24 जून तक मैं मुंबई में हूँ। तो मुंबई का नंबर या और किसी भी शहर के अपॉइंटमेंट के लिए आप जोधपुर का नंबर ही नोट कर लीजिए, 0291, ठीक, फ़ोन नंबर है two double four double zero double one. एक बार और दोहरा लेता हूँ, two double four double zero double one. यहाँ पे फ़ोन करके आप कोई भी शहर का अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट शेड्यूल की, वो बड़ौदा में 25 मई को है। ठीक, यदि आप दिल्ली और दिल्ली के आसपास रहते हैं तो 31 मई से 1 जून तक, ठीक, 15 से 16 जून तक। और यदि पूना के आसपास रहते हैं तो आपको 19 मई के आसपास आप पूना में मिल सकते हैं। आगरा के आसपास रहते हैं तो 2 जून को मैं आगरा आने वाला हूँ, 9 जून को मैं नागपुर आने वाला हूँ, 23 जून को मैं रायपुर आने वाला हूँ और कलकत्ता में 28 जून से 1 जुलाई तक रहूँगा। यदि आप ठीक मुझसे मिलना चाहते हैं, मुझसे कोई भी डिस्कस करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। आप सर अपॉइंटमेंट लीजिए और मेरा स्टाफ आपको सारी स्थिति से अवगत करा देगा कि आपको कहाँ पर आना है, किस एड्रेस पर आना है, किस समय आना है। तो आज बस इतना ही। फिर हम लेंगे आपके जीवन से संबंधित सुखमय बनाने के लिए कोई न कोई उपाय, कोई न कोई ग्रह स्थिति। तब तक स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।